नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel mister SSC previous year में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज है महाशिवरात्रि, ठीक है। तो भगवान शंकर से आप सभी के लिए दुआएं मांगता हूं कि आप सभी अपने जीवन में सफल हों, ठीक है, और बहुत अच्छे कार्य करें, ठीक है, जिससे आप सभी लोग आगे बढ़ें, ठीक है। और हाँ, ये हमारा जो है वो है सिक्स्थ टेस्ट होने वाला है आज, और इससे पहले मैंने पाँच सेट करा दिए हैं जो एमटीएस से रिलेटेड हैं, एमटीएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं, ठीक है, वो पांच सेट करा दिए हैं, ठीक है। आप ज़रूर उस चीज़ को देखें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ssc cpo की भी एक प्लेलिस्ट बना दी गई है, उसका भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। उन क्वेश्चन को भी करके देखो, ठीक है, तो आपकी जो, जो आपकी तो माइंड हो जाएगा वो शार्प हो जाएगा, उससे कि आपको ये भी पता चलेगा कि ऐसे ऐसे क्वेश्चन ssc पूछता है, ठीक है। तो ये जो आपको है पूरा पूरा आपको इससे बहुत फ़ायदा होने वाला है ssc GD के लिए और ssc MTS के लिए, ठीक है। और तो अगर आप इस चैनल पे नए हो, ठीक है, आपको लग रहा है कि आप मतलब इस चैनल से ज़रूर आपको कुछ फ़ायदा हो रहा है, तो ज़रूर इस चैनल को लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर लाइक करें इस चीज़ को, ठीक है। चलो देखते हैं आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है उसकी तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दंड आरेख, यानी कि विभिन्न कंपनियाँ A B C D E F की एक माह में मोबाइल हैंडसेट के उत्पादन, यानी कि जितना मोबाइल हैंडसेट प्रोड्यूस कर रहा है वो, और कितनी बिक्री कर रहा है यानी कितना सेल कर रहा है वो, यानी कि ये दिया हुआ है। ये जो आपको ऑरेंज कलर में दे रखा है ये आपका सेल यानी कि सेल, आ, सेल यूनिट है, और ये जो आपको ब्लू कलर में दिया है ये आपका लगभग क्या है, ये आपका है यानी कि प्रोडक्शन है, यानी कि कितना आपने उत्पादन किया है, ठीक है, ये आपको दे रखा है। अब देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है, कंपनी ए बी सी द्वारा कुल मिलाकर बिक्री की गई यूनिटें, यानी कि देखो ए बी सी, यानी कि एक से कितनी हो रही है यूनिट, यानी कि सेल, यानी कि सिक्स फिफ्टी, बी से थ्री हंड्रेड और सी से कितनी हो रही है वन फिफ्टी। इन तीनों को टोटल कर लेता हूँ, कितना आ जाएगा ग्यारह सौ, ठीक है। ये तो है सेल यूनिट। अब देखते हैं प्रोडक्शन, यानी कि प्रोडक्शन क्या, क्या हो रहा है। प्रोडक्शन देखते हैं ए से कितना हो रहा है यानी कि नौ सौ, बी से कितना हो रहा है सात सौ और सी से कितना हो रहा है थ्री हंड्रेड, ठीक है। तो टोटल कितना हो जाएगा नौ सात सोलह और तीन उन्नीस सौ, ठीक है, उन्नीस सौ इसका टोटल हो गया। क्या कहता है कि कंपनी ए बी सी द्वारा मिलाकर उत्पादित कुल यूनिटों का लगभग कितने प्रतिशत है, तो क्या करना है, यानी कि ग्यारह सौ तो ऊपर हो जाएगा और उन्नीस सौ नीचे इंटू में हंड्रेड, ठीक है। दो जीरो से दो जीरो कट गई, उन्नीस से कम उन्नीस, उन्नीस पंचे पचानवे और पंद्रह आ जाएगा, उन्नीस अट्ठे लगभग एक सौ बावन, यानी कि फिफ्टी सेवन पॉइंट एट के आसपास इसका आ जाएगा। तो ये जो आपका आंसर पूछा है वो अप्रोक्सीमेशन में पूछा है, तो लगभग कितना हो जाएगा हमारा आंसर, वो हो जाएगा फिफ्टी एट, ठीक है, फिफ्टी एट परसेंट आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है।
दंड आरेख विभिन्न A B C D E F की एक माह में मोबाइल हैंडसेट के उत्पादन, ये तो हमने पढ़ लिया था पहले क्वेश्चन में। अब देखते हैं इसके अंदर पूछा क्या गया है। सभी कंपनियों को मिलाकर उत्पादन यूनिटों की औसत संख्या क्या है, यानी कि उत्पादन यूनिट, उत्पादन यूनिट कौन सी है, यानी कि देखो 900, देखो ये तो हमें पता था 900, 700, इसका कितना आ रहा था 1900 टोटल, इसका देख लेते हैं, यानी कि कितना हो जाएगा 850, इसका कितना हो जाएगा 550 और इसका कितना हो जाएगा 600। सबको जोड़ लेते हैं, 0 5 5 10, यानी कि 10 18, 18 5 23 और 6 29 की 2, यानी कि कितना आ जाएगा उनतालीस सौ, यानी कि उनतालीस को कितने से भाग कर देंगे, कितने हैं 1 2 3 4 5 6, यानी कि 6 से भाग कर दूंगा, छः एकम छः, छः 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 छत्तीस, तीन आ जाएगा, छः पंजे तीस, यानी कि एवरेज कितना आ जाएगा इसका, आ जाएगा 650, जो कि हमारा आंसर हो जाएगा और ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ क्या कहते हैं। किसी मद पर 20% की छूट की गई, ठीक है, तो एक प्रोमो कोड का प्रयोग कर कृषि, ऋषि कृषि जो भी है 4% नकद वापस प्राप्त करता है। देखो उसको 20% तो पहले छूट दी गई, ठीक है, अगर वो उसको नगद पे करता है यानी कि कैश में पे करता है तो आप उसको 4% की छूट और मिलती है। तो बोल रहे हैं कि उसको जो टोटल छूट है वो कितनी मिली, ठीक है, तो इसके अंदर क्या लगा, क्या लगाएंगे, इसके लगा, इसके अंदर लगाएंगे नेट, इसके अंदर लगाएंगे नेट डिस्काउंट, यानी कि 20%, ठीक है, और 4 और 20 चौक कितना होता है 80, ठीक है, तो ये क्या कर देंगे इसमें से घटा देंगे, ठीक है, जीरो, यानी कि एक जीरो से एक जीरो कट गए और ये आ जाएगा पॉइंट एट, यानी कि 20 और 4 कितना हो जाएगा 24, 24 में से 8 जाएगा तो कितना जाएगा भाई, यानी कि एट ट्वेंटी थ्री पॉइंट टू, यानी कि ये आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, बताना आपको ये क्वेश्चन समझ में आया नहीं। कहने का मतलब यह है कि उसको दो छूट मिली है, यानी कि अगर कोई चीज़ अगर 100 रुपये की थी ना, ठीक है, पहले उसको 20% की छूट मिल गई, फिर क्या किया 20% के छूट के बाद वो 80 की हो गई और फिर उसको 4% की छूट और मिली, ठीक है, तो वही पूछ रहा है कि टोटल उसको कितने प्रतिशत छूट मिल गई। तो हम यहाँ से ईजी हो जाता है, ये क्या होता है, ये होता है नेट डिस्काउंट। हम इसके अंदर नेट डिस्काउंट का फॉर्मूला लगा के एक तरह से, ठीक है, तो हम आपका ये डायरेक्ट आंसर आ जाता है। ठीक है, आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है, लेकिन ये थोड़ा सा लेंथ ही पड़ सकता है कभी कभी केसेस में, लेकिन ये आपका ईजिली हो जाएगा, ठीक है, विदाउट पेन एंड पेपर भी हो जाता है अगर आपको प्रैक्टिस है तो। ठीक है, चलो देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है। 612 किलोमीटर की यात्रा करने के लिए ट्रेन बी की तुलना में ट्रेन ए 9 घंटे अधिक समय लेती है। क्लियर होगी बात, ठीक है, कितना कितना ले रही है, 9 घंटे अधिक समय लेती है। यदि ट्रेन ए की गति को दोगुना किया जाता है तो वह ट्रेन बी की तुलना में 3 घंटे का समय कम लेती है। ठीक है, तो बताना है कि ट्रेन बी की गति क्या हो जाएगी। ठीक है, तो इसको कैसे करेंगे, इसको ऐसे करेंगे, देखो यानी कि 612 किलोमीटर की यात्रा करने के लिए ट्रेन बी, ट्रेन बी की तुलना में ट्रेन ए, यानी कि देखो 612 है और ये भी 612 है, ये ट्रेन बी की तुलना में ट्रेन ए 9 घंटे समय ट्रेन यात्रा करने के लिए ट्रेन बी की तुलना में ट्रेन ए नौ घंटे अधिक समय लेती है। कौन लेती है? यानी कि नौ घंटे अधिक समय लेती है ट्रेन ए और ये ट्रेन बी, ठीक है। और जो इनका डिफरेंस हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, नौ घंटे। अब क्या कह रहा है, यदि ट्रेन ए की गति को दोगुना किया जाता है, यानी कि 612 फिर से चलेंगे, 612 फिर से चलेंगे, अगर ट्रेन ए की गति को दोगुना किया जाता है तो वह ट्रेन बी की तुलना में तीन घंटे का समय कम लेती है, ठीक है। तो ये बी हो जाएगा और ये इसका टू ए हो जाएगा, क्योंकि हमने स्पीड कितनी कर दी, दुगनी कर दी, और फिर भी कितना क्या हो रहा है, यानी कि तीन घंटे लेट हो रहा है। अब क्या करेंगे इसको, अब देखते हैं, आ, अब हम क्या करेंगे, इसका ले लेंगे एलसीएम, ठीक है, इसका एलसीएम ले लेंगे, यानी कि 612 बी माइनस का 612 ए is equal to में कितना हो जाएगा, नाइन ए बी, ठीक है। और यहाँ से भी एलसीएम ले लेंगे, यानी कि 612 दूनी कितना हो जाएगा, यानी कि छः दूनी बारह, बारह सौ चौबीस, ठीक है, बारह सौ चौबीस ए, ठीक है, minus छः सौ बारह बी is equal to में कितना आ जाएगा, छः सौ बारह बी is equal to में कितना आ जाएगा, यानी कि तीन दूनी छः ए बी, ठीक है, तीन दूनी छः ए बी, ठीक है। अब देखो ये बी से बी कट जाएगा, ठीक है, ये बी से बी कट जाएगा, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यानी कि माइनस का छः सौ बारह ए प्लस का बारह सौ चौबीस कितना आ जाएगा, बारह सौ चौबीस ए, बारह सौ चौबीस ए is equal to में नौ छः पंद्रह ए बी, ठीक है। अब देखो यानी कि बारह सौ चौबीस में से छः सौ बारह जब मैं घटाऊंगा तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा छः सौ बारह ए और कितना आ जाएगा पंद्रह ए बी, ठीक है। ए से ए कट जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगी, बी की स्पीड आ जाएगी। बी की स्पीड क्या आ जाएगी दोस्तों, बी की स्पीड आ जाएगी छः सौ बारह अपॉन में पंद्रह, ठीक है। तीन पंजे पंद्रह, तीन दूनी छः, तीन चौक बारह, पाँच चौके बीस, ठीक है, पाँच चौके बीस, जीरो पाँच अट्ठे चालीस, यानी कि बी की स्पीड कितनी आ गई, चालीस पॉइंट आठ। और यही आपसे पूछा था कि ट्रेन बी की गति क्या आ जाएगी, वो आ जाएगा आंसर चालीस पॉइंट आठ, ठीक है, ये आपका आंसर था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। शिव ने एक मेज तेरह एक लाख पैंतीस हज़ार में खरीदी और उसे एक लाख दस हज़ार में बेच दिया, तो हानि बताओ। देखो हानि कितनी हो गई, हानि इस पे हो गई जीरो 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 और पाँच, ठीक है, और तीन में से एक गया दो, कितने की हो गई हानि, पच्चीस हज़ार की। कितने पे हो गई, यानी कि एक लाख पैंतीस हज़ार पर, ठीक है, इंटू में सौ। देखो तीन जीरो से तीन जीरो कट गई, पाँच पंचे पच्चीस, पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस, ठीक है, यानी कि और कटता है नहीं, यानी कि पाँच सौ के बटे में कितना आ जाएगा, सत्ताईस। देखो नीचे कितना आ रहा है, नीचे आ रहा है सत्ताईस, ठीक है। तो देखो ये ऑप्शन हो जाएगा आपका, यानी कि पहला ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि पाँच सौ बटे में सत्ताईस परसेंट इसको लॉस हो रहा है, ठीक है, ये इसको लॉस हो रहा है, यानी कि यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तीन श्रेणी के कर्मचारी ए बी सी एक दो तीन के अनुपात में मजदूरी प्राप्त करते हैं, ठीक है। यदि वे क्रमश पाँच प्रतिशत, दस प्रतिशत एवं पंद्रह प्रतिशत की वेतन वृद्धि प्राप्त करते हैं तो उनकी मजदूरी का अनुपात बताना है, ठीक है। देखो ए बी और सी, ठीक है, ए का इनका रेशियो दे रखा है एक दो तीन, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, इसके अंदर थोड़ा सा बदलाव कर दूंगा और इसके आगे दो जीरो और लगा दूंगा, ठीक है, दो जीरो और लगा दूंगा। अब क्या कह रहा है, इसमें पाँच प्रतिशत की वृद्धि हो गई तो ये कितना हो जाएगा बढ़ के एक सौ पाँच। अगर इसके अंदर दस प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी तो बढ़कर कितना हो जाएगा दो सौ बीस, और इसके अंदर अगर पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी तो कितना हो जाएगा बढ़ के तीन सौ पैंतालीस। तो बताना है उनकी मजदूरी का अनुपात क्या होगा, तो इसी यही तो होगा मजदूरी का अनुपात, ठीक है। तो पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, पाँच चौके बीस, पाँच चौके बीस, पाँच छः तीस, पाँच नौ में पैंतालीस। आंसर क्या आ जाएगा twenty one ratio forty four ratio में सिक्सटी नाइन। देखें कौन सा ऑप्शन है, यानी कि ऑप्शन आपका फर्स्ट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। रमेश ने तेरह प्रतिशत प्रतिवर्ष साधारण ब्याज की दर से बारह हजार रुपये उधार लिए। रमेश उधार चुकता करने के लिए पाँच वर्षों में कितनी राशि का भुगतान करेगा? यार एक बात बताओ, यानी कि बारह हज़ार तो उसको देना ही देना है, ठीक है। अब क्या कर रहा है वो, यानी कि तेरह प्रतिशत उसका क्या हो गया, आ, उसका साल का क्या हो गया ब्याज, और ये साल कितने हैं भाई पाँच, यानी कि टोटल कितना हो गया, यानी कि पैंसठ प्रतिशत, यानी कि जो उसका ब्याज लगेगा ना वो टोटल कितना लग जाएगा, यानी कि सिक्सटी फाइव परसेंट किस पे लगेगा, यानी कि बारह हज़ार पे। तो फिर मैं क्या करता हूँ, बारह हज़ार का डायरेक्ट एक सौ पैंसठ प्रतिशत निकाल लेता हूँ और जो आएगा वो आपका आंसर आ जाएगा, यानी कि दो जीरो से दो जीरो कट गई, ठीक है। अब देखो आंसर यानी कि छः, यहाँ पे भी बारह है और यहाँ पे भी बारह है, इसका क्या मतलब हो गया, यानी कि तीन तीन के दो गुणनखंड हो गए, इसका मतलब जो आंसर होगा वो नौ का मल्टीपल हो जाएगा। मेरे को आगे करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं यहीं पे इस चीज़ देख लूँगा और इससे मेरा क्या होगा, समय बचेगा, ठीक है। आठ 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 और आठ सोलह और एक सत्रह, ये आंसर नहीं होगा, ये आंसर नहीं होगा। देखो ये आंसर हो सकता है आठ छः चौदह और पंद्रह, ये आंसर नहीं होगा, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा उन्नीस आठ सौ, ठीक है, उन्नीस आठ सौ आपका आंसर हो जाएगा। अगर नहीं है आपको विश्वास तो आप क्या करेंगे, एक सौ बीस को और एक सौ पैंसठ से इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, जो आएगा वो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। और आप लास्ट डिजिट से भी चेक कर सकते हैं अगर हो जाए तो। देखो सबसे बड़ी बात है यहाँ पैंसठ है तो लास्ट में एक जीरो तो है ही और पाँच दूनी दस, दो जीरो रहेंगे ही रहेंगे, तो वो तो सब में ही है, ठीक है। और इसके बाद में आप देखेंगे थोड़ा सा बारह छिक बहत्तर, बारह पंचे साठ, बारह छिक बहत्तर, दो और छः आठ हो जाएगा, लगभग लास्ट डिजिट आठ बचेगा, और वो भी इससे भी हम लास्ट डिजिट से भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
दो संख्या P तथा Q का महत्तम समापवर्तक HCF एवं लघुत्तम समापवर्तक A और B है। यानी कि देखो दो संख्या हैं P और Q, ठीक है। अगर इन दोनों का अगर महत्तम समापवर्तक यानी कि HCF की बात करें ना और LCM की बात करें तो वो A और B है। HCF कितना आ जाएगा इसका A और LCM कितना आ जाएगा B। यदि A plus B यानी कि A plus B is equal to में P plus Q के बराबर है, ठीक है। तो बताओ A का क्यूब B की क्यूब क्या हो जाएगी। अगर इसका हम पावर कर रहे हैं तो इसका भी पावर कर देंगे क्योंकि हैं तो दोनों बराबर ही, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यानी कि 6000 की राशि तीन वर्ष में कितने प्रतिशत प्रतिवर्ष पर सात हज़ार नौ सौ छियासी हो जाएगी यदि ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित होती है। यार एक बात बताओ, यानी कि 6000 की राशि थी और 6000 की राशि से कितना हो जाती है, वो हो जाती है सात हज़ार नौ सात हज़ार नौ सौ छियासी। यानी कि 6000 तो था उसका मूल और जो बढ़ के कितना हो गया सात हज़ार नौ सौ छियासी। तो देखो इस पे ब्याज कितना इकट्ठा हो गया वो तो साफ साफ दिख रहा है, यानी कि कितना हो जाएगा इसका ब्याज हो जाएगा उन्नीस सौ छियासी। उन्नीस सौ छियासी ब्याज मिला है किस पे, यानी कि 6000 पे। तो मैं डायरेक्ट देख लेता हूँ कितना परसेंट निकलता है, ठीक है। उन्नीस सौ छियासी अपॉन में छः हज़ार इंटू में सौ, ठीक है। दो जीरो से दो जीरो कट गई, छः एकम छः, छः तिया अठारह, छः तिया अठारह और छः एकम छः, और एक जीरो है नीचे तो मैं यहाँ लगा दूंगा पॉइंट। तो दोस्तों कितना आ गया, वो आ गया थर्टी थ्री पॉइंट वन, ठीक है, थर्टी थ्री पॉइंट वन आ गया। इसका क्या मतलब है भाई, इसका ये मतलब है कि जो रेट बन जाएगी वो टेन परसेंट बनेगी। अगर मैं टेन प्रतिशत का अगर मैं तीन साल तक निकालता हूँ ना तो इसका जो नेट रेट निकलेगी वो कितनी आ जाएगी, थर्टी थ्री पॉइंट वन आ जाएगी, जो कि आपका आंसर हो जाएगा टेन प्रतिशत, ठीक है। मैंने ये मेरे को पता था कि अगर दस प्रतिशत है तो दस प्रतिशत का अगर मैं तीन साल का नेट रेट निकालता हूँ तो वो तैंतीस पॉइंट एक आता है, ये मेरे को पहले से पता था तो इसलिए मैंने डायरेक्ट कर दिया। कितना आ जाएगा थर्टी थ्री पॉइंट एक का मतलब ये हो गया कि प्रत्येक साल जो उसकी ब्याज दर होगी वो होगी कितनी, दस प्रतिशत, ठीक है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये दे एक तरह से ये आ, संख्याओं पर आधारित जिसको बोलते हैं नंबर सिस्टम का क्वेश्चन है। क्या दे रहा, क्या कह रहा है क्वेश्चन, यानी कि x की पावर पाँच ये भाग है x की पावर चार और इन सबका क्या कर देंगे, क्यूब क्यूब कर देंगे और डिवाइड बाई x का स्क्वायर, ठीक है। देखो चार की पावर से चार पर चार की पावर गई, एक एक की एक बचेगी x की पावर, और x की पावर कितनी हो जाएगी थ्री, और ये x का स्क्वायर भाग में है ये भी नीचे आ जाएगा और दो से दो जाएगा तो कितना बचेगा, यानी कि x बचेगा नॉर्मल। आपका आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। बहुत आसान क्वेश्चन था। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इसमें बताना है बहुलक, यानी कि बहुलक क्या होता है। बहुलक का मतलब होता है मोड, सॉरी इंग्लिश में बोलते हैं इसको मोड, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि ऐसी कौन सा नंबर है जो बार बार, जो सबसे ज़्यादा बार रिपीटेशन हुआ है वही आपका आंसर होगा, ठीक है। देखो तीन तीन, ठीक है, तीन तीन, और कहाँ है तीन, सिर्फ दो बार रिपीटेशन हो रहा है ये, दो कितनी बार हो रहा है, एक दो ये भी दो बार हो रहा है। पाँच कितनी बार रिपीटेशन रिपीट हो रहा है, एक दो तीन, ये तीन बार हो रहा है, ठीक है। आठ, आठ भी दो बार हो रहा है, तो आंसर कितना हो जाएगा पाँच। यानी कि जो पाँच है, पाँच सबसे बार, सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो रहा है, वो कितनी बार हो रहा है, तीन बार, तो यही आपका कितना हो जाएगा, यानी कि यही आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि आंसर कितना हो जाएगा पाँच, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मेट्रो ट्रेन की दैनिक दैनिक टिकट का मूल्य एक सौ बीस रुपये, ठीक है, और मासिक पास का मूल्य कितना है, यानी कि बत्तीस सौ छिहत्तर। अब क्या कह रहा है, यदि सोहन मासिक पास खरीदता है और महीने में तीस दिन यात्रा करना करता है तो उसकी कितनी प्रतिशत बचत होगी। अगर वो एक सौ बीस रुपये पर डे जा रहा है ना और वो तीस दिन तक जाता है तो उसका कितना रुपया खर्च होता है, यानी कि बारह तीन छत्तीस, यानी कि उसका टोटल कितना होता है छत्तीस सौ रुपया। और अगर वो मंथली अगर पास बनवा लेता है तो उसका कितना खर्च होता है, उसका खर्च होता है तीन हज़ार दो सौ छिहत्तर। तो अब इन सब चीज़ों में वो कितना रुपया बचा रहा है, यानी कि इसमें से घटा दूंगा मैं, कितना आ जाएगा, यानी कि दस में से छः गया चार, नौ में से सात गया दो और पाँच में से दो गया तीन, यानी कि उसने तीन सौ रुपये, तीन सौ चौबीस रुपये उसने बचा लिया, ठीक है, तीन सौ चौबीस रुपये बचा लिया, ठीक है। और किस पे बचाएगा वो तीन सौ चौबीस रुपये, यानी कि छत्तीस सौ पे, ठीक है। तो दो जीरो से दो जीरो कट गया, ठीक है, छः छक छत्तीस, छः पंजे तीस, छः चौक चौबीस, छः निम्मे चौवन, यानी कि उसने कितने प्रतिशत की बचत कर ली, यानी कि उसने नौ प्रतिशत की बचत कर ली कुल। तो आंसर कितना हो जाएगा नाइन परसेंट, यानी कि ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक रेलगा एक रेलगाड़ी किसी स्थिर वस्तु को 25 सेकंड में पार करती है, यानी कि ये एक रेलगाड़ी है, ठीक है, अगर इस खंबे को पार कर रही है तो उसको 25 सेकंड लगते हैं। देखो ये सब, इस सब चीज़ से आपको क्या समझ में आता है, इस सब चीज़ से आपको ये समझ में आता है कि ये जो ट्रेन है ना, ये खुद को ही पार करने में कितना समय ले रही है, 25 सेकंड ले रही है। यदि रेलगाड़ी की गति कितनी हो जाए, यानी कि 25 मीटर प्रति सेकंड है, तो रेलगाड़ी की लंबाई कितनी होगी। यार एक बात बताओ, रेलगाड़ी की लंबाई, यानी कि जब मैंने कहा था अगर किसी पोल को ही पार कर रही है तो इसका क्या मतलब हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि ये जो ट्रेन है खुद की लंबाई को पार करने में 25 सेकंड का समय ले रही है। और क्या, ठीक है, यानी कि डिस्टेंस कितनी होगी इसकी, एक्स, ठीक है, फार्मूला आपको पता ही है, चाल is equal to में दूरी के बटे में क्या हो जाएगा, समय, ठीक है, यानी कि दूरी कितनी हो गई एक्स और समय कितना है 25 सेकंड, और जो इसकी चाल है वो कितनी दे रखी है 25 मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। देखो इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, डायरेक्ट कितना आ जाएगा 625, यानी कि 625 मीटर आपका आंसर आ जाएगा। यानी कि इस ट्रेन की लेंथ है जो वो कितनी है 625 मीटर, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दो कक्षाओं एम तथा एन के औसत अंक 25 और 40 हैं, ठीक है, एम और एन यानी कि इसके औसत अंक 25 हैं और इसके औसत अंक 40 हैं, और प्राप्त समग्र औसत 30 है, यानी कि ये किससे हो जाएगा, मिक्स एलिगेशन से हो जाएगा। तो एम और एन के छात्रों का अनुपात बताना है, ठीक है। तो 40 में से 30 किया 10, और यहाँ पे कितना आ जाएगा 25, सॉरी 5 आ जाएगा, 5 एकम 5, 5 दूनी 10, यानी कि रेशो क्या आ जाएगा दो रेशो वन, ठीक है, ऑप्शन ए आपका आंसर, ठीक है। ज़्यादा कुछ नहीं है इन क्वेश्चनों में, आराम से करेंगे, आराम से हो जाएंगे, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन 15 क्वेश्चन होगा हमारा। अरे क्या हो गया ये, चलो कोई नहीं, देखो एक लड़ाकू विमान 1440 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलता है और एक सेकंड में वह कितने मीटर की दूरी तय करता है, ये पूछ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन बहुत आसान है, मगर ध्यान से देखेंगे कि कहने का मतलब ये है कि 60 मिनट के अंदर ये कितना चलता है, ये चलता है 1440 किलोमीटर, ठीक है। अब क्या कह रहा है कि अब मैं देखता हूँ कि एक मिनट में कितना चलेगा। एक मिनट में चलता है ये, यानी कि जीरो से जीरो कट गया, छः कम छः, छः दूनी बारह और दो बच गया, छः चौक चौबीस, यानी कि कितना चलता है भाई एक मिनट के अंदर, ये चलता है चौबीस किलोमीटर। अब मेरे को क्या चाहिए, मेरे को चाहिए कि एक सेकंड में कितनी दूरी तय करेगा, ठीक है। तो देखो एक यानी कि एक मिनट का क्या मतलब हो गया, एक मिनट का मतलब हो गया साठ सेकंड, ठीक है। साठ सेकंड में कितना चलता है, यानी कि चौबीस किलोमीटर। तो मैं देखूंगा कि एक सेकंड में कितना चलेगा, यानी कि चौबीस के बटे में साठ, ठीक है। तो इंटू में देखो चौबीस किलोमीटर है, मैं इसको मीटर में चेंज करूंगा तो ये तीन जीरो आ गई। देखो छः से जीरो से जीरो कट गया, छः कम छः चौक चौबीस, यानी कितना आ जाएगा चार सौ मीटर। चार सौ मीटर यानी कि ऑप्शन फोर्थ हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ए और बी दो संख्या हैं जिनका मध्य अनुपात छः है। देखो जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा हमारे पास चार ऑप्शन दे रखे हैं, हम चारों ऑप्शन से जाएंगे, ठीक है। देखो जब भी आपका मध्य अनुपात की बात करेगा तो इसका मतलब ये है कि जो आपका मध्य अनुपात होगा यानी कि ए और सी, ठीक है, वो अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आएगा, यानी कि छः आएगा। देखते हैं, देखो ऑप्शन छः तीन अठारह गलत, छः छः छत्तीस ये हो सकता है, ठीक है, बारह छः बहत्तर ये नहीं होगा, और तब बारह तीन छत्तीस ये हो सकता है, ठीक है। अब आपके पास देखो एक तो ये ऑप्शन हो सकता है और एक ऑप्शन ये हो सकता है। अब अब और क्या कह रहा है आगे कि तृतीय अनुपात इसका अड़तालीस है। तृतीय अनुपात का मतलब क्या हो गया, अगर मैं इससे देखता हूँ यानी कि बारह इंटू में बारह और डिवाइड बाई कितना आ जाएगा तीन, यानी कि तीन चौक बारह, यानी कितना आ जाएगा अड़तालीस। देखो अड़तालीस आ रहा है इससे, ठीक है। अब मैं इसको देख रहा हूँ तो देखो छः यानी कि छः छः छत्तीस कर दूंगा और नीचे आ जाएगा छः, यानी कि फिर भी कितना आ रहा है छः, तो यानी कि ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। आपका आंसर क्या क्या हो जाएगा तीन और बारह, यानी कि ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। किस कंपनी की बिक्री का प्रतिशत उसके उत्पादन के संदर्भ में सबसे अधिक है, ठीक है। देखो ये वाला जो आपको दिख रही है ऑरेंज, ये तो आपकी यूनिट सोल्ड है जितना बेचा गया है, और ये जो ये वाली जो दिख रही है आपको ब्लू, ये आपको प्रोडक्शन है, कितना यूनिट उसने प्रोडक्ट प्रोड्यूस किया है, ठीक है, उस चीज़ के बारे में दे रखा है। ये ये ए है, बी है, सी है और डी ई एफ, ठीक है। अब देखो हमारे पास चार ऑप्शन है, तो देखो हमारे पास कौन सा नहीं है, देखो एक सी नहीं है तो हम इसको नहीं कैलकुलेट करेंगे, और एक ऑप्शन कौन सा नहीं है हमारे पास, एक ऑप्शन नहीं है आपके पास यानी कि एफ नहीं है, हम इसको कैलकुलेट नहीं करेंगे, बाकी सबको देखेंगे। देखो यहाँ पे कितना यूनिट हो रहा है, यानी कि 650, यानी कि 650 को अगर मैं देखता हूँ यानी कितना पे, यानी कि टोटल प्रोडक्शन कितना है 900, ठीक है, दो जीरो से दो जीरो कट गया, ठीक है, नौ सत्ते तिरसठ, ठीक है, दो यानी कि नौ दूनी अठारह, लगभग बहत्तर परसेंट हो जाएगा, ठीक है, इसके अंदर इतना है। अगर मैं ए की बात करूँगा तो ठीक है, ए में इतना है, ठीक है। अब मैं देखता हूँ, अब मैं देखता हूँ बी में देखता हूँ, देखो बी में कितना है, यानी कि 300 है, कितने पे है 700 पे, ठीक है, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, यानी कि सात चौक अट्ठाईस, ये तो होगा नहीं, 40 के आसपास आ रहा है, ठीक है, ये भी नहीं होगा। और ऑप्शन ई की बात करता हूँ तो ई पे देखो कितना है, यानी कि 300 हो रहा है, यानी कितने पे 550 पे, ठीक है, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच छः के तीस, ठीक है, कितना 600 के बटे में कितना आ जाएगा 11, ग्यारह पंचे पचपन, लगभग 50 के आसपास जाएगा, ठीक है। तो देखो ये भी नहीं है और डी भी नहीं होगा, ठीक है। डी कितना है देखो 450 और कितने पे है 850 पे, जीरो, यानी कि एक जीरो से एक जीरो कट गई, ठीक है, ये 17 आ जाएगा, ये पाँच में पैंतालीस, यानी कि 900 के बटे में कितना आ जाएगा 17, सत्रह पंचे कितना होता है 85, तो ये भी नहीं होगा, यानी कि पाँच यानी कि 50 की रेंज में जाएगा, ये भी नहीं होगा, ठीक है। तो आप, आपका आंसर क्या हो जाएगा, यानी कि कंपनी जो ए है, यानी कि ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी समकोण त्रिभुज का कर्ण उनतालीस है, ठीक है, अन्य दो भुजाओं का अंतर 21 सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बताना है। देखो बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन ध्यान से देखना, ठीक है। देखो ये है, एक हमने ट्रायंगल बना दिया, ठीक है, तो इसका जो हाइपोटेनस है यानी कि कर्ण है वो कितना है उनतालीस सेंटीमीटर, और ये आपका क्या हो जाएगा लंब, लंब हो जाएगा, और ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा आधार यानी कि बेस। अब देखो यानी कि उनतालीस है, उनतालीस का क्या मतलब है, अगर मैं इसको फैक्टर करता हूँ तो कितना हो जाएगा, यानी कि तेरह तिया उनतालीस। मेरे को पता है कि पाँच बारह और तेरह क्या बनता है, एक ट्रिपलेट बनता है। अगर मैं यहाँ पे पाँच लेता हूँ या फिर यहाँ पे बारह लेता हूँ, ठीक है, अगर मैं इसको तीन से मल्टीप्लाई करता हूँ और इसको भी तीन से मल्टीप्लाई करता हूँ, क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने तेरह को यहाँ से तीन से मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई किया है। अगर मैं तीनों को से, सेम डिजिट से अगर मल्टीप्लाई कर दूंगा तो वो भी, वो नंबर भी क्या बनेगा, यानी कि ट्रिपलेट बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो गया बारह तिया छत्तीस, और यहाँ पे कितना हो जाएगा यानी कि पंद्रह। अब देखो इसका डिफरेंस देखो कितना आ रहा है, यानी कि छः में से पाँच गया एक और तीन में से एक गया दो, इक्कीस आ रहा है। क्या इक्कीस नहीं आ रहा क्या इसका डिफरेंस? क्वेश्चन में भी इक्कीस दे रखा है, ठीक है। तो यानी कि जो हमने ये जो प्रिडिक्ट किया है इसका यानी कि लंब और इसका आधार, वो हमने सही प्रिडिक्ट किया है। और इसका जो निकालना है त्रिभुज का एरिया निकालना है, वो कैसे निकलेगा, एक बटा दो आधार, आधार कितना है छत्तीस इंटू लंब कितना है पंद्रह, ठीक है, दो एकम दो, दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस की कितनी आ जाएगी बारह, पंद्रह एकम पंद्रह और बारह कितना आ जाएगा सत्ताईस, यानी कि आंसर कितना हो जाएगा आपका दो सौ सत्तर हो जाएगा। क्या देख लेते हैं एक बारी फिर से, दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस की आ जाएगा एक सौ बीस का बारह, पंद्रह तिया पंद्रह एकम पंद्रह और बारह कितना हो जाएगा, सत्ताईस, यानी कि दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्या कहता है, एक व्यापारी किसी वस्तु को चौबीस सौ पर बेचकर पच्चीस प्रतिशत का लाभ कमाता है, ठीक है। पच्चीस प्रतिशत का क्या मतलब हो गया, यानी कि एक के बटे में चार। इसका क्या मतलब हो गया, अगर कोई चीज़ चार रुपए की थी तो उसको वो पाँच रुपये में बेचता है और इसकी वैल्यू इसको दे रखा है कितना है, यानी कि चौबीस सौ रुपये। इसका मतलब एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच चौके बीस, पाँच अट्ठे चालीस, यानी कि कितना हो गया चार सौ अस्सी। तो ये जो इसका सी पी है और ये क्या है इसका एस पी। अगर मैं इस सीपी का अगर मैं निकालूंगा तो इसको मैं, मेरे को मल्टीप्लाई कितने से करना पड़ेगा, चार सौ अस्सी से, यानी कि जीरो चार अट्ठे बत्तीस की तीन, चार चौक सोलह तीन कितना हो जाएगा उन्नीस सौ, यानी कि उन्नीस सौ बीस इसका क्या हो जाएगा सीपी हो जाएगा। और ये, ये क्या कर रहा है बाद में, यदि उसने वस्तु को इक्कीस सौ साठ में बेचा होता, यानी कि उन्नीस सौ बीस की चीज़ है और ये इक्कीस सौ साठ में बेचा होता है इसने, तो उसका लाभ या हानि प्रतिशत कितना रहता, ठीक है। अब देखो सीधी सी बात है, हमको उन्नीस सौ बीस तो नीचे आना है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, ठीक है। अब इक्कीस सौ साठ में से इन, अ, उन्नीस सौ बीस घटाएंगे कितना आ जाएगा जीरो, ठीक है। छः में से दो गया चार, और कितना आएगा देखो, ठीक है, और यानी कि दो सौ चालीस आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, दो सौ चालीस आ गया। अब देखो इसका क्या हो जाएगा, इंटू में कितना कर देंगे सौ, एक जीरो से एक जीरो कट गया, ठीक है, छः तीन अठारह, छः दूनी बारह, छः चौक चौबीस, ये हो जाएगा आठ पंचे चालीस और आठ चौक बत्तीस, ठीक है, यानी कि पाँच धाम पचास के बटे में कितना आ जाएगा, यानी कि दो दूनी चार और दो पंजे दस, यानी कि पच्चीस के बटे में दो, यानी कि पच्चीस के बटे में दो क्या आ जाएगा, ये प्रॉफिट आ जाएगा, यानी कि साढ़े बारह परसेंट आपका लाभ हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पच्चीस मीटर लंबे तथा पत-, तथा पंद्रह मीटर चौड़े माप के भवन के साथ तीन पॉइंट पाँच मीटर एक समान चौड़ाई का मार्ग बनाया जाता है, ठीक है। यदि पच्चीस पॉइंट पाँच प्रति वर्ग मीटर की दर से मार्ग की फ्लोरिंग लागत क्या है, ये पूछ रहा है। देखो क्वेश्चन क्या है, इसको समझने की पहले कोशिश करो, फिर बाद में इसको हम करेंगे, ठीक है। ये क्या कह रहा है, पच्चीस मीटर तो लंबा है ये और पंद्रह मीटर चौड़ा है, नो डाउट इसके अंदर तो, ठीक है, इतना तो बहुत आस-, आसानी समझ में हो रहा है। अब क्या हो रहा है कि ये जो तीन पॉइंट पाँच यानी कि ये तीन पॉइंट पाँच है, एक चौड़ा रास्ता बनाया गया है इसके चारों तरफ, ठीक है, ये चौड़ा रास्ता बना दिया गया। अब मेरी बात बताओ कि ये चौड़ा रास्ता है तो ये भी कितना हो जाएगा, तीन पॉइंट पाँच होगा। इसका क्या मतलब हो गया, ये पच्चीस तो ये था, पच्चीस में तीन पॉइंट पाँच यहाँ जुड़ गया और पच्चीस में तीन पॉइंट पाँच यहाँ जुड़ गया, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब ये हो जाएगा जो ये वाली लेंथ हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, बत्तीस, ठीक है। इसी तरीके से ये पंद्रह है और ये तीन पॉइंट पाँच जुड़ जाएगा और इसी तरह से ये तीन पॉइंट पाँच जुड़ जाएगा, तो यानी कि पंद्रह सात कितना हो जाएगा, ये वाली लेंथ कितनी हो जाएगी, ये वाली लेंथ हो जाएगी बाईस, ठीक है, पंद्रह सात बाईस। अब क्या करना है, अब मैं क्या, अ, क्या करता हूँ, अंदर वाले का एरिया निकालता हूँ। एरिया कितना हो जाएगा इसका, पच्चीस इंटू में क्या हो जाएगा पंद्रह, और फिर मैं क्या करता हूँ बाहर यानी कि पूरे का एरिया निकालता हूँ, यानी कितना हो जाएगा बत्तीस इंटू में बाईस, और मैं इसमें से यानी कि इस बड़े में से इस छोटे वाले को घटा दूंगा, ठीक है, इस छोटे वाले को हटा दूंगा तो क्या आ जाएगा, ये रास्ते का एरिया नहीं आ जाएगा, ठीक है। और हमको रास्ते का ही एरिया चाहिए क्योंकि वो रास्ते पे फ्लोरिंग करवाने का खर्चा पूछ रहा है, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करता हूँ, यानी कि बत्तीस दूनी चौंसठ, ठीक है, और ये चौंसठ यानी कि चार छः चार दस कितना हो जाएगा सात सौ चार, पंद्रह पन पचहत्तर की सात, पंद्रह दूनी तीस और सात कितना हो जाएगा सैंतीस, यानी कि तीन सौ पचहत्तर। अगर मैं इसमें से घटाता हूँ सात सौ चार में से तीन सौ पचहत्तर घटाता हूँ, चौदह में से पाँच जाएंगे नौ और नौ में से सात गया दो और छः में से तीन गया तीन सौ उनतीस आ जाएगा। तीन सौ उनतीस को क्या करना है आपको पच्चीस पॉइंट पाँच से आपको क्या करना है मल्टीप्लाई करनी है, पॉइंट हटा के यहाँ पे लगा देता हूँ मैं दस, ठीक है, पाँच पच्चीस, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, ठीक है। अब देखो इक्यावन को तीन सौ उनतीस से मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है, करते हैं, यानी कि तीन सौ उनतीस इंटू में पाँच में पैंतालीस का चार, पाँच दूनी दस, चौदह की एक, पाँच तिया पंद्रह और एक सोलह, ठीक है, कितना हो जाएगा नौ, पाँच दो सात, चार तीन सात और ये हो जाएगा सोलह, और सोलह सोलह सात सात नौ और अपॉन में कितना आ जाएगा ये वाला दो, ये दो आ गया, ठीक है, दो अट्ठे सोलह, दो तिया छः एक, ठीक है, दो अट्ठे सोलह एक आ जाएगा, दो में अठारह और दो पंजे दस, यानी कि आंसर कितना आ जाएगा, जो लागत आएगी जो टोटल वो आएगी आठ हज़ार तीन सौ नवासी पॉइंट पचास पैसा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा करेक्ट, ठीक है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स किसी कार्य को पूरा करने में वाई की तुलना में, यानी कि देखो दो हैं बंदे यहाँ पे, एक तो एक्स है और एक वाई है, ठीक है। अगर एक्स जो अगर वाई है वो एक्स प्लस दस दिन ले रहा है ना काम करने के लिए, तो एक्स कितने ले रहा है एक्स दिन, क्या क्यों, क्योंकि वाई की तुलना में दस दिन का कम समय लेता है, ठीक है। एक्स और वाई दोनों मिलकर कार्य करते हैं कितने में, बारह दिनों में, तो पूछ रहा है कि वाई कितने दिनों में अकेले कार्य को पूरा कर लेगा, ठीक है। अब मेरे को एक बात बताओ, ठीक है, यानी कि जो इसका मैं एलसीएम लूँगा तो कितना आ जाएगा एक्स, एक्स प्लस में टेन, ठीक है, और इसका ये कितना आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा एक्स प्लस टेन और यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा एक्स। देखो टोटल काम ये है, ठीक है, टोटल काम ये है, यानी कि एक्स, एक्स प्लस में टेन और ये दोनों मिलके, यानी कि कौन, यानी कि एक्स और वाई मिलके कितने दिनों में करते हैं, बारह दिनों में, यानी कि इन दोनों को जोड़ देंगे कितना आ जाएगा, यानी कि टू एक्स प्लस में टेन और ये दोनों काम करते हैं कितने, बारह दिनों में। देखो ये इक्वेशन बन गई। अब आपके ऊपर है, आप इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे या फिर क्या करोगे इसको आ, मतलब एक्स में एक्स में सॉल्यूशन करोगे इसका, ठीक है, मान निकालोगे। तो फिर मैं क्या करता हूँ, अब यहाँ के बाद, यहाँ के बाद मेरे को अपना काम टास्क, जो हमारा टास्क है आगे सॉल्व करने का, उसको ईजी करने के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे, अच्छा देखो यहाँ पे एक गलती हो रखी है, ठीक है, यहाँ पे दोनों ऑप्शन तीस तीस से रखें, इसका हम नहीं, यहाँ पे क्या हो, एक ऑप्शन यहाँ पे बीस है, ठीक है, और एक ऑप्शन तो यहाँ पे तीस है, ठीक है। तो देखो अब मेरे को पता है जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आएगा ना, जो आपके जो एक्स और वाई, यानी कि एक्स और वाई उन दोनों की वैल्यू इन चारों ऑप्शन में से कोई दो जरूर देखे रखेगा, ये देख लेना आप, कभी भी गौर करना इस चीज़ का हमेशा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, ऑप्शन उठा लेता हूँ, ठीक है। यानी कि एक्स की जगह मैंने क्या उठाया, यानी कि बीस उठाया, यानी कि देखो बीस इंटू में कितना आ जाएगा तीस, यानी कि बीस में दस जोड़ देंगे कितना आ जाएगा तीस आ जाएगा। और नीचे देखो बीस दूनी चालीस और दस कितना हो जाएगा पचास, ठीक है। सॉल्व करता हूँ, एक जीरो से एक जीरो कट गई और पाँच चौक बीस कितना आ गया, यानी कि बारह, ठीक है। देखो ये बारह आ गया और देखो यहाँ पे भी बारह था, इसका क्या मतलब हो गया, यानी कि इसका मतलब ये हो गया कि एक्स की वैल्यू कितनी हो गई, एक्स की वैल्यू हो गई बीस दिन, ठीक है। यानी कि इस x की वैल्यू कितनी हो गई बीस दिन और y की कितना आ जाएगा, y आ जाएगा तीस दिन। तो क्या पूछ रहा है कि y कितने दिनों में अकेले कार्य को पूरा करेगा, यानी कि तीस दिन, यानी कि ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इजी क्वेश्चन था और इसको आराम से करना है, ठीक है, समझने की कोशिश करना है इसको, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन है, इसको देखते हैं। यानी कि अठारह हज़ार इंटू में, इसको अगर मैं खोलूंगा तो कितना आ जाएगा, एक के बटे में तीन इंटू में पंद्रह प्रतिशत का हटाऊंगा सौ और ये पॉइंट को हटा के सौ, ठीक है। देखो ये चार जीरो से ये चार जीरो कट गई और तीन पंजे पंद्रह और अठारह पंचे कितना हो जाएगा नब्बे, यानी कि आपका आंसर कितना हो जाएगा, यानी कि बी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक बैग में तीन दो तीन के अनुपात में, ठीक है, एक बैग है, एक बैग है, इसमें तीन दो और तीन के अनुपात में एक रुपये पचास पैसे और दस पैसे के, के रूप में पच्चीस पॉइंट एट की राशि है, ठीक है। बैग में पचास पैसे के कितने सिक्के हैं ये बताना है, ठीक है। इसमें सबसे जो चीज़ है वो ये चीज़ है कि ये कितना है एक रुपये, ये पचास पैसा, ठीक है, और ये दस पैसा, ठीक है। इसका क्या मतलब हो गया, अगर ये तीन यूनिट है तो इसका मतलब अगर मैं एक रुपये में काउंट करूंगा तो इससे कितने बनेंगे, अगर ये तीन सिक्के हैं एक रुपये के तो कितने बन जाएंगे, यानी कि तीन रुपये। अगर ये दो सिक्के हैं पचास पैसे के तो कितना बन जाएगा एक रुपये। अगर ये तीन सिक्के हैं दस पैसे के तो इसका कितना बन जाएगा पॉइंट थ्री, यानी कि यानी कि पॉइंट तीस पैसा बन जाएगा कि नहीं, ठीक है। अब इन सबको जोड़ लेते हैं, तीन चार यानी कि चार रुपये तीस पैसे, ठीक है। और इसकी यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है, यानी कि पच्चीस पॉइंट एट, ठीक है। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यानी कि पच्चीस पॉइंट एट के बटे में कितना आ जाएगा फोर पॉइंट थ्री, ठीक है। पॉइंट से पॉइंट कट जाएगा और देखो तैंतालीस चालीस पंचे चालीस छः के दो सौ चालीस तीन छः अठारह, यानी कि ये कितने से चल कट जाएगा, यानी कि कट जाएगा छः से, यानी कि एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी छः। अब क्या कह रहा है कि पचास पैसे, पचास पैसे कौन सा है ये, यानी कि पचास पैसे ये है, यानी कि छः, छः दूनी कितना हो जाएगा, यानी कि बारह, यानी कि बारह सिक्के हो जाएगा आपका आंसर, यानी कि बारह सिक्के हो जाएंगे पचास पैसे के, यानी कि ऑप्शन डी आपका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बिना किसी डाउट के, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
20 अवलोकन का माध्य यानी कि 20 पॉइंट थे या फिर कोई नंबर होगा, अगर मैं उनका जो माध्य निकालता हूँ, उनका एवरेज निकालता हूँ तो वो कितना हो जाएगा 85। अब क्या कह रहा है कि बाद में यह पाया गया कि 97 को गलती से, यानी कि 97 तो लिखना था हमको, लेकिन हमने गलती से क्या लिख लिया, यानी कि 79 लिख लिया, जो कि गलत है, ठीक है। अब ये कह रहा है कि सही माध्य क्या है, सही माध्य क्या है। अब देखो 79 तो लिख लिया था, अब जो जोड़ना रह गया था वो कितना रह गया था, इसको घटा लेते हैं, 17 में से 9 जाएगा 8 और 8 में से 7 गया 1, यानी कि 18 में जोड़ना भूल गया था। तो 18 में जोड़ना भूल गया था तो मैं इस 18 का क्या निकालता हूँ, माध्य निकालता हूँ, यानी कि 18 को मैं 20 से भाग कर दूंगा, ठीक है। तो दो में अठारह, दो एकम दो जीरो, यानी कि आंसर क्या आ जाएगा, आ जाएगा आपका, वो आ जाएगा पॉइंट नाइन, ठीक है। तो मेरे को सही माध्य निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, इस 85 के अंदर पॉइंट नाइन जोड़ दूंगा, ठीक है, पॉइंट नाइन जोड़ दूंगा तो मेरा आंसर कितना आ जाएगा 85.9, जो कि आपका ऑप्शन है डी, ठीक है। तो ऑप्शन आपका डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा 85.9, बहुत आसान क्वेश्चन, लाजवाब, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यदि किसी वर्ग की भुजा की लंबाई, ठीक है, ये एक वर्ग है, भुजा की लंबाई किसी वृत्त के व्यास के बराबर है, ठीक है। देखो ये क्या है, वृत्त है, इसके व्यास के बराबर है। मान के चलो मैंने मान लिया कि ये 2 है इसकी लेंथ, तो इसका जो पूरा व्यास हो जाएगा वो भी कितना हो जाएगा 2, और मैं इसकी रे-, अगर रेडियस की बात करूं तो वो कितनी हो जाएगी 1। इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए बिल्कुल, ठीक है, नॉर्मल सी बात है। मैंने 2 ही, अ, इसकी जो लेंथ है वो 2 मान ली मैंने, ठीक है। इसका जो, अ, डायमीटर है, जो आपका व्यास है वो मैं, वो भी 2 होगा क्योंकि क्वेश्चन में कह रखा है। अगर 2 ये है तो आपको पता है डी अपॉन में टू, डी अपॉन में टू is equal to में क्या आ जाता है आर, ठीक है। तो यहाँ से आर आ गया, आर आपका आ गया 1। तो अब क्या कहता है कि वर्ग तथा वृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात, देखो वर्ग का, अ, जो वर्ग का एरिया होता है वो क्या होता है, भुजा का स्क्वायर, यानी कि क्या हो जाएगा 4, ठीक है। अगर मैं इसका एरिया निकालता हूँ तो ये क्या हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, ठीक है, क्लियर, ठीक है। तो 4 ऐसे के ऐसे ही, पाई की वैल्यू क्या होती है यानी कि बाईस बटे सात और आर एक, ठीक है। देखो ये 7 इधर चला जाएगा यानी कि क्या हो जाएगा, यानी कि 28 रेशो में 22, दो एकम दो और दो एकम दो, दो चौके आठ, तो क्या हो जाएगा 14 रेशो में 11, ठीक है। ये आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन 1, ठीक है। देखो ये हमारे पूरे 25 क्वेश्चन हो गए हैं, ठीक है। आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि आपके इन 25 में से कौन से क्वेश्चन, कितने क्वेश्चन ठीक हुए हैं। उम्मीद करना कि अगर आपके क्वेश्चन, अ, की 20 प्लस तो होना ही चाहिए, ठीक, ठीक है। और लगभग ऐसा ही क्वेश्चन आपका एमटीएस में आएगा और लगभग ऐसा ही पेपर आपका sscgd में आएगा अगर आपको जॉब चाहिए तो, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, मिलते हैं कल को, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।